आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे लेडिज सूट की स्टीचिंग कैसे करे लेडिज कमीज की सिलाई कैसे करे ये सब जानने के लिए वीडियो को लाश्ट तक देखे अगर आप किसी भी तरह का सिलाई का काम सीखना चाहते हैं लेडीज या जेंट्स नया या पुराना सिलाई के बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में इस बेल आइकन को दबा दे ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू आपको उसका मैसिज मिल जाए प्लीज सब्सक्राइब कर ले सबसे पहले कर लेते हैं हम अपना गला तयार जो भी आपको गला तयार करना है उसी तरह की भुक्रम को अपने कपड़े पे रखे और इसके सिरे पे शिलाई लगा दे मैं ये गला गोल तयार कर रहा हूँ शिरे पे शिलाई लगा दे इस तरह से और इस बाहर वाले कपड़े को इसके उपर फोल्ड कर दे कैची के साथ इस एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर ले गले के सेंटर में निसान लगा ले गले को सिद्धे हिस्टे में रखके शिलाई लगानी होती है यह हमारे सूट का सीधा हिस्टा है बिल्कुल सेंटर में गले को रखें सीधी साइड में उल्टा गला करके बिल्कुल सेंटर में निसान को मिला ले नीचे वाला निसान भी और उपर वाला निसान भी दोनों को सेंटर में मिला ले और गले के बुक्रम के बिल्कुल साथ साथ में सिलाई लगा दे कोई भी हिसा खिचा हुआ नहीं होना चाहिए बिल्कुल साथ साथ में सिलाई लगाएं और कपड़े को नीचे वाले को खीचना नहीं है ना ही से ढिला रहने ते और ना ही खीचे आराम से धीरे-धीरे शिलाई लगाएं बिलकुल ये हमारी गले की शिलाई लग गई है गला फरन ठीसे के साथ अटेच हो गया है देख सकते हैं अब जो एक गले के अंदर वाला कपड़ा है इसकी कटिंग कर लेते हैं अधा इंसका प्रचोड के कटिंग कर दें और इसमें अब कट लगा लेते हैं सिलाई को अटेच ना होने दे सिलाई से बिलकुल सटा के कट लगा दे ताकि गोलाई हमारे फीनिसिंग अच्छे से आ सके इस तरह से कट लगा दे आप इसे घुमा लेते हैं इस तरह से प्रट लेते हैं अंदर की तरफ आप ये काम कच्छा करके भी कर सकते हैं हाथ वाली सुई से और सीधिस पैर के भी सिलाई लगा सकते हैं और प्रेस के साथ भी कर सकते हैं पैर की सिलाई लगा दे दोस्तों कोई भी काम बताने से सारा नहीं आता आपको उसको ध्यान से देखना भी होता है कुछ काम ऐसा होता है जो ध्यान से देखने के बाद समझ में अच्छे से आ जाता है तो वीडियो को लाश्ट तक और ध्यान से देखे यह हमारी कच्ची शिलाई लग गई है निचे वाली शिलाई गले वाले कपड़े को बाहर ना दिखाई देने दे इसे साथ को शिलाई लगाई यह हमारी कच्ची शिलाई लग गई है लगा लेते हैं हम लेस को जो की कडाई वाली लेस थी हमने ये गले से उखाड़ी थी कटिंग करते समय क्योंकि ये गले में आ रही थी बिल्कुल सेंटर में लगाए इसे हाथ की सुनिसे कच्चा करके भी लगा सकते है लेकिन आपने बिल्कुल सेंटर निकाल के लगानी है जो सेंटर में निशान लगा था पैमास करके बिल्कुल सेंटर में लगाए, दोनों तरफ बराबर और बीच वाले सेंटर का भी ज्यान रखे एक साइड में लग गई तो ये अच्छी नहीं लगेगी और साइड में जाएगी अब बिल्कुल ये सेंटर में है, आप इसे हाथ की सुईसे कच्छा करके भी लगा सकते हैं और निशान लगा के भी लगा सकते हैं धीरे धीरे बिल्कुल किनारे से शिलाई लगाएं ये फिर कच्छा कर लें, बिल्कुल आराम से कन्नी के उपर से शिलाई लगाएं चारु तरफ शिलाई लगा दे नीचे वाले कपड़े को थोड़ा सा अपनी तरफ खीच के सफाई से लगाएं कोई सलपट बगारा नहीं आनी चाहिए सेंटर को चेक कर लें पक्का कर दें हमारी कढ़ाई वाली पुपी लेस लग गई है इस तरह से लगानी है विल्कुल सेंटर में लगी है लगाने के बाद भी पर चेक कर लें नहीं तो आप कच्छा करके ही लगाएं पक्का कर दें अब हम अपना बैक वाला गला ले ले लेते हैं विल्कुल से तयार कर लेते हैं जो कि हमने बैक वाला गला कटिंग के दोरा नहीं काट दिया था इतना कपडा ले जो इसके अंदर फोल्ड हो जाए ये शिलाई लगेगी उल्टे हिस्से से क्योंकि ये अगला हमारा बुक्रम पर नहीं बन रहा है तो उल्टे हिस्से से शिलाई लगानी है जो हमारा कपडा उसे सीधी तरफ रख दिया है उल्टे हिस्से से अब इसे यहां पर लगभग पैर की शिलाई लगा देते हैं या फिर आप कच्छा करके भी शिलाई लगा सकते हैं बिल्कुल आराम से पैर की शिलाई लगा दे गोल बिल्कुल गोलाई में शिलाई लगाएं किसी भी कपड़े को कहीं पर ना कीजे नीचे वाले को भी नहीं और उपर वाले को भी नहीं बिल्कुल गोलाई में सिलाई लगाएं ये हमारी बैक वाले गल्ले की सिलाई लग गई है इस कपड़े को बीच से लग कर ले और बाहर वाले कपड़े को भी काट दे लगबग 1.5 इंच फोड के कपड़ा काटे जो के मारा अंदर के दर हमरना है और कट लगा ले बिल्कुल इस लाई के साथ सटाके अच्छी फीनिसिंग आएगी गोलाई की जितनी चोड़ाई गले की है उतनी ही चोड़ाई रखे इस पट्टी की जो हम फोल्ड कर रहे हैं अब इसे प्रेस के साथ भी फोल्ड कर सकते हैं इस तरह से फोल्ड करें कि यह अंदर गले वाला कपड़ा बाहर ना दिखे सुई के साथ भी कच्छा कर सकते हैं हाथ वाली से या फिर मशीन की पैर की शिलाई कच्ची लगा ले बिल्कुल गोलाई में शिलाई लगाएं बिल्कुल गोलाई में मोडे शिलाई को सीखने के लिए वीडियो को ध्यान से देखे यह हमारा बैक वाला गला तयार हो गया है अब सिधे वाले हिश्चे को ले लेते हैं फ्रंट वाले हिश्चे को नीचे जो हमारा बैक वाला हिश्चा है उपर है फ्रंट वाला हिश्चा इस तरह से रखे और नीचे वाले का एक टाका शिलाई का उधेड के इसके उपर घुमा दे देख सकते आप इस तरह से घुमा के शिलाई मार दे दूसरी साइड में भी इसी तरह से फरंट वाले हिस्षे को उपर रखे इस तरह से उपर की तरफ मोड़े बार की तरफ और डैक वाले हिस्षे को नीचे पका करें और शिलाई लगा दे अब इसे सीधा करके देखें दिखाते हैं आपको कैसे किस तरह से शिलाई अंदर चली जाती है यह देखें अंदर की तरफ भी देख सकते हैं इस तरह से अब यह तुर्पाई हो जाएगी इस तरह से फोल्ड करके लगाते हैं अब हम फिटिंग वाली शिलाई लगा लेते हैं बिलकुल अच्छे से मिलाके नसिंग पर रखें और जो यह हमारा फिटिंग वाला निशान है और हमारे वैसे निशाने ने थोड़ा चोक के साथ गहा कर ले और इसे दबल फोल्ड करके थोड़ा दबा दे ताकि निशान दू इससे शेम फिटिंग आएगी आप देख सकते हैं हमारा निशान दूसरी तरफ भी हलका हलका आ गया है इससे चोक के साथ थोड़ा गहरा निशान लगा ले शेम टूशेम लगाए एमास कर ले एक बार कमर की भी और हिप की भी अच्छे से बिलकुल गोलाई में शिलाई लगाए पका करके निशान के उपर से सब भी निशान आपस में मिले हुए होने चाहिए पका कर दे इसी तरह से दूसरी साइड में भी शिलाई लगा दे वह शिलाई हमारे उपर की तरफ से श्टान हुई थी यह नीचे की तरफ से श्टान होगी पका करके शिलाई लगाए बिलकुल शेम टूसेम गोलाई में हमारी दोनों से लाई लग गई है पैमास कर ले अपने पिटिंग वगएरा की कहीं फिर बाद में प्रोब्लम ना हो पैमास बिलकुल ठीक है ये है हमारी बजू बजू में लगेगा ज्वाइन बजू में जोड लगेगा बगेर जोड के बजू तयार नहीं हो रही है जितना भी आपका जोड है जितना भी आपका एक्स्ट्रा कप्टा लेना हो लेकर निसान लेकर काट ले अब हम अपना बजू का ज्वाइन्ट लगा लेते हैं दोना जुएंट को बाजु के साथ अटेज्ट कर लेते हैं पैर किसी लाई लगा दे दूसरी को भी ऐसे ही जुएंट लगाते समय उल्टे सीधे का ध्यान रखे वन साइड ही जुएंट लगाई क्योंकि बाजु में कड़ाई है अब इस जुएंट के उपर से लब की सिलाई लगा दे इस तरह से शिलाई लगा दे इसी तरह से आपने सिलाई लगानी है दोनों बाजु को इसी तरह से शिलाई लगा दे हमारे जुएंट की सिलाई लग गई है अब कर लेते हैं बाजु की थोड़ी सी कटिंग जो भी एक्ष्ट्रा कपड़ा वगारा है उसकी कटिंग दोनों बाजु को एक साथ रहे और सिधा हिस्सा अंदर की तरफ दोनों को इस तरह से मिला ले और एक्ष्ट्रा कपड़े का मार दें कटिंग कर दें गोलाई में कटिंग कर दें अब जो फ्रंट वाला हिस्सा है उसे आदा इंस गैराई कर लेते हैं सिर्प दो हिस्सेगी निशान लगा के थोड़ा गोलाई में निशान लगा ले आदा को नाइंग जो कि हमारे फ्रंट में आएंगे उस दो हिस्सेगी कटिंग गई है और जो गोलाई है वो बैक साइड में जाएगी इस चीज़ का ध्यान रखना है बाजू चढ़ाते समय बीच में सेंटर में निशान लगा लिए अब अपनी बाज्यों की सिलाई लगा लेते हैं लैस के उपर से सिलाई लगा दे ये सिलाई कच्ची होती है दूसरी बाज्यों को भी इसी तरह से क्योंकि जो कढ़ाई होती है लैस की कढ़ाई बोडर होता है ये कच्चा होता था अब अपनी बाज्यों को सिलाई लगा लेते हैं जितनी बाज्यों है हमारी आगे से मोरी उस पर निशान लगाए पहां चिंच पर निशान लगाया दोनों पर बराबर निशान लगाएं पिलकुल हर मोहल को नापकर इसका निशान लगा ले जितना और मोहल ले उसे आदाइंट ज़्यादा और सिलाई लगा देबाज उपर दोनों पिलकुल अच्छे सेफ में शिलाई लगाएं लगने के बाद जो वाले एक्स्ट्रा कपड़े में इस तरह से कैसी के साथ कट लगा ले कट लगाने के बाद बाजू को कमीज के साथ अटेच कर लेते हैं बाजू को सिधा करें शिलाई सीखने के लिए वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक देखें एक बार आर मोल के साथ बाजू को नाप ले और ये दोनों कट सामने होने चाहिए बाजू का कट चेस्ट के तरफ यानि के सामने होना चाहिए इस तरह से पकड़े बाजू को अंदर की तरफ से पकड़के शिलाई लगा दे अच्छी तरह से चेक करके जोइंट को मिलाए और शिलाई लगा दे पका करें और शिलाई लगा दे बाजू का कपड़ा अमेशा बाजू चढ़ाते समय नीचे होना चाहिए और जो हमारा बाडी का कपड़ा होता बोडी का वो उपर बिल्कुल हल्क के हाथ से बाजू की शिलाई करें मारजन को सेम रखें शिलाई ज्यादा या कम ना हो कही पर भी शिलाई हो एक्स्ट्रा मारजन को सेम रखें इस तरह से इस एक्स्टा कपड़े को अंदर मूड ले जो चेस्ट वाला है और बाजू वाला जो एक्स्टा मार्जिन कपड़ा है हमारी एक बाजू अटेश हो गई है सिधा करें बाजू को एक बार चेक कर ले कोई सलोट बगारा तो नहीं है यह देखिए कितनी अच्छे से बाजू अटेज होई है इस तरह से आपने बाजू लगानी है आप देख सकते हैं कितनी कोई भी सलोट बगारा यहां पे नहीं है इसी तरह से दूसरी बाजू लगानी है बिल्कुल इसी तरह से बाजू को सीधा करें और सेम उसी तरीके से बा शिलाई के साथ शिलाई को मिलाएं और अंदर से पकल लें हमेशा ही बाजू को अटेच करते हुए सार्ट, सोंट, कमीज, कुछ भी हो शिलाई करते हुए बाजू का कपड़ा हमेशा नीचे होना चाहिए अच्छी फिनिसिंग के लिए शिलाई के दोरान बाजू अमेशा नीचे होनी चाहिए पैट पलेर के और शिलाई लगा दे उसी तरह से से प्रोसेजर के साथ शिलाई लगा दे अगर आपको बाजू अटेच करने में प्रोग्लम आ रही है तो आप उसे कच्छा करके चेक कर लें एक बार बाद में उसे पक्की सिलाई लगा दे बिल्कुल धेले हाथ से हलके हाथ से शिलाई लगाए ताकि कोई सलवट बगेरा ना हो हमारी दोनों बाजू अटेच हो गई है सिधा करे और उसे भी चेक कर ले देख सकते हैं बाजू को कहीं भी सलवट बगेरा गुलजट बगेरा इसमें नहीं है तो इस तरह से आप इसे चेक कर लें और बाजू को अटेच करें अगर कोई आपको बाजू से डाने में कहीं भी कोई प्रोब्लम आ रही है तो आप कमेंट कर सकते हैं या मेरे वर्टसप नमर पे वर्टसप कर सकते हैं तो पूरी तरह से ध्यान से देखे पूरी वीडियो देखे अब हमें नीचे से इसे फोल्ड करना है तुरपाई के लिए एक्टर धागे वगारा कट कर दे अब प्रेस के साथ भी कर सकते हैं साइड से फोल्ड क्योंकि इसके आगे पीछे बोर्डर है साइड फोल्ड करनी हो लिए प्रेस के साथ निचान लगा के भी आप फोल्ड कर सकते हैं या फिर सुवी के साथ भी कर सकते हैं कच्छा करके इस तरह से जितना आपको गेर का extra margin लिया है उतना ही forward करें जितना आपका extra margin है बिल्कुल बराबर और रच्छे से forward करें अच्छी शिलाय लगाएं ताकि बरापर शिलाय रहें कि चाओ वगैरा कहीं ना हो घुमाले इसी तरह सिलाय लगा दे इस तरफ कच्छी शिलाय है रुपाय करने के बाद ये सिलाई हम रेमूव कर देंगे उधेड देंगे म suf कर रके फ configure रचया ओर वाला हिसा और दोनों को सेम रखे एक शाइड की हमारी लगगाई है जेक येक बार दोनों को मिला के कि हमारी सिलाई गटी और स्थिक लगी है जेक करके मिला के दूसरी साइड की भी सलाई इसी तरह से लगा दे बिल्कुल बराबर जितना फोल्ड इस साइड में किया है उतना ही फोल्ड दूसरी साइड में कर दे बिल्कुल पैमास के साथ अपने घेर बगारा की भी पैमास करके ही फोल्ड करें कि बिल्कुल बराबर शिलाई लगाएं दोनों बराबर पोल्ड करें कि अब लिया कि अब बराबर चेक करते में शिलाई लगाएं हमारा सूंद कमीज तयार हो गया है इसी तरह से आप कटिंग के बाद सूंद की सिलाई कर सकते हैं एक बार सिधा करें, और पूरे सूट की पैमास कर ले, तुर्पाई करने से पहले पूरे सूट की पैमास कर ले, जो भी आपके पास पैमास है, उसी हिसाब से चेक कर ले, तुर्पाई में आपको अगली वीडियो में जरूर बताऊंगा किस तरह से इसकी तुर्पाई करते है में हैं हमारा घेर बगार दोनों सेम है वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट में बताएं वीडियो को जादा से जादा शेयर करें लाइक करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन दबा दे नमस्कार दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में